बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। मेरा नाम है फ़ातिमा और आप देख रहे हैं FM's Bawarchi khana। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ बहुत ही मज़ेदार pyaz karele की recipe. बनते बहुत ही मज़ेदार है। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ टिप भी शेयर करूँगी कि कैसे आप करेलों की कड़वाहट को दूर कर सकते हैं। चलिए recipe स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने डेढ़ किलो के करीब karelay लेने हैं, उनको कट करना है और पूरी रात के लिए आपने वन टीस्पून नमक लगा के उनको छोड़ देना है। करेलों को अगर आप नमक लगा के ओवरनाइट के लिए छोड़ देते हैं ना, तो करेलों के अंदर से कड़वाहट ख़त्म हो जाती है। तो आपने ये स्टेप लाजमी करना है। नेक्स्ट डे आपने करेलों को अच्छे से पानी के साथ वॉश कर लेना है और फिर आपने karelay बनाना स्टार्ट करना है। सबसे पहले आपने एक कढ़ाई के अंदर एक कप के करीब cooking ऑयल शामिल करना है। इसके अंदर आपने karelay डालने हैं। मैं दो हाफ्स में डिवाइड करके करेलों को फ्राई करूँगी। तो सबसे पहले मैंने आधे karelay डाले हैं, इनको हम फ्राई कर लेंगे ऑयल के अंदर। बहुत सारे लोग करेलों को यहाँ पे एक ब्लैक कर देते हैं, काला कर देते हैं फ्राई कर करके। उनका ये ख्याल होता है कि फ्राई करने से ज़्यादा उनका टेस्ट अच्छा आता है। तो आपने ये काम नहीं करना, आपने इनको जस्ट हल्का सा गोल्डन कलर जब आने लगेगा ना तो इनको निकाल लेना है। जितना ज़्यादा आप करेलों को फ्राई करेंगे, उनको जलाएंगे, उतनी ज़्यादा कड़वाहट आती है इसके अंदर। तो आप देख सकते हैं करेलों का कलर चेंज नहीं किया मैंने, जस्ट हल्का सा गोल्डन ब्राउन करने तक फ्राई किया है। करेलों को फ्राई करके आपने इनको निकाल लेना है किसी भी बोल में। अब सेम ऑयल के अंदर आपने तकरीबन चार से पाँच अदद बारीक कटे हुए प्याज शामिल करने हैं। ये pyaz karele मैं बना रही हूँ और इसके अंदर प्याज ज़्यादा डलता है, इसलिए आपने भी इतना लेना है। प्याज़ों को आपने इतना कुक करना है कि इनका जो कलर है वो गुलाबी हो जाए। फिर आपने इनके अंदर शामिल कर देने हैं आलू। मैंने दो बड़े साइज़ के आलू लिए थे, इनको बारीक बारीक कट किया, वो इसमें शामिल कर दिया। और करेले के अंदर जो बीज होते हैं वो भी आपने इसमें शामिल करने हैं। आलूओं के साथ ही मैंने बीज भी डाल दिए हैं। अब इन्हें हम मिक्स करेंगे। अब आपने इनको इतना फ्राई करना है कि सारी चीज़ों का कलर जो है वो गोल्डन ब्राउन सा हो जाए। जैसे ही सारी चीज़ें अच्छे से फ्राई हो जाएंगी, गोल्डन ब्राउन हो जाएंगी, तब आपने इसके अंदर शामिल कर देने हैं karelay. आँच आपने यहाँ पे दरमियानी रखनी है। karelay मैंने सारे डाल दिए हैं। साथ ही अब इसमें मैं शामिल करूँगी टमाटर। मैंने यहाँ पे चार अदद ताज़े टमाटर लिए थे, उनको चॉप किया, शामिल कर दिए इसमें। फिर इसमें तीन अदद चॉप की हुई हरी मिर्चें जाएंगी। ये सारी चीज़ें डाल के आपने इसमें मसाले डालने हैं। सबसे पहले इसमें टू एंड हाफ़ टी स्पून आपने नमक डालना है। टू टीस्पून पिसी हुई लाल मिर्च का पाउडर जाएगा इसमें। फिर आपने इसके अंदर शामिल करनी है हल्दी। मैंने यहाँ पे वन टीस्पून हल्दी का पाउडर डाला है। वन टीस्पून ही मैं इसमें शामिल करूँगी कुटी हुई लाल मिर्चें। बहुत बेसिक स्पाइसेस हम इसके अंदर शामिल करेंगे। बहुत सिंपल इजी सी recipe है।
अब आपने इसमें एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर डालना है। सारी चीज़ें मैंने डाल दी हैं। अब आपने इनको मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद आपने इसको ढक के कवर करके आंच को धीमा कर देना है। धीमी आंच के ऊपर आपने करेलों को और प्याज और टमाटर को अच्छे से कुक कर लेना है तकरीबन 20 से 25 मिनट के लिए, जब तक कि अच्छे से हर चीज़ सॉफ्ट ना हो जाए। गाइज़, यहाँ पे आपको एक और चीज़ बताती चलूँ कि जब आप इसे ढक के रखेंगे तो हर पाँच से दस मिनट के बाद वक्तन फ़वक्तन आपने इसमें चम्मच लाजमी चलाना है ताकि करेले नीचे ना लगें। यहाँ आपको एक और टिप देना चाहूँगी कि अगर आप ये सारा प्रोसेस करने के बाद भी, करेलों को नमक लगाने के बाद भी अगर आपको लगे कि करेले जो हैं कड़वे ही बनते हैं आपसे, तो आप इसके अंदर तकरीबन तीन से चार चम्मच के करीब दही शामिल करें और फिर इसे थोड़ी देर के लिए कुक कर लें तकरीबन पाँच मिनट के लिए। तो इससे ये होगा कि कड़वाहट बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगी। मैं समटाइम्स दही भी शामिल करती हूँ, दही डालने से भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। साथ ही आपको बताती चलूँ, कुछ लोगों को आलू नहीं पसंद होते, जबकि प्याज करेलों में आलू का टेस्ट बहुत मज़े का लगता है। अगर आपको आलू नहीं पसंद तो आप स्किप भी कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको आज की ये मज़ेदार प्याज करेले की recipe अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। चैनल पे न्यू है तो चैनल को रेड बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। इससे मेरे आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेगी और ये बिल्कुल फ्री है। सो मैं मिलूंगी आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान।